नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Jio सक्सेसफुली 5G लॉन्च कर चुका है इंडिया में और आपको अराउंड 30 टू 35% तक देखने के लिए भी मिलता है इंडिया में। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो जिस तरीके से प्रोग्रेस, जिस तरीके से लॉन्चेस देखने के लिए मिल रहा है, तो बहुत जल्दी उम्मीद है आपको बहुत तेज इंडिया में और जगह पे 5G अवेलेबल होने वाला है। आज हम बात वीडियो में ये नहीं करेंगे कि 30 टू 30% किस तरीके से हुआ है, वो हमने प्रीवियस वीडियो में बात की थी, तो आप उसे जाके देख सकते हैं। लेकिन आज हम जो इस वीडियो में बात करेंगे वो करेंगे कि अब बिल्कुल करेक्ट टाइम है Jio को अपने प्रोडक्ट लॉन्च कर देना चाहिए जो कि Jio ने कहा था, क्योंकि अभी लॉन्च नहीं करें तो ऐसा हाल ना हो जाए जो कि अभी प्रीवियस प्रोडक्ट का हुआ था, नाम नहीं लूँगा उसका मैं, लेकिन लोगों ने एक्सेप्ट ही नहीं किया और जो भी टेक्निकल चैनल थे उन्होंने रिव्यू किया, सबसे वर्स्ट प्रोडक्ट मांगा माना इस टाइम का। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो वो प्रोडक्ट टाइम के साथ बहुत ज़्यादा लेट हो गया और लोगों ने उसे एक्सेप्ट ही नहीं किया, और इससे कहीं ना कहीं जो कंपनी का मनोबल होता है प्रोडक्ट को लॉन्च करने का कि हाँ कि हम लॉन्च करते हैं, लोग इसके लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, वो सब कुछ ख़राब हो जाता है। क्योंकि आजकल कोई भी कोई भी चीज़ खरीदने से पहले वो रिव्यू ज़रूर चेक करता है और टेक्निकल रिव्यू बहुत ज़रूरी होता है किसी भी टेक्निकल काम के लिए। कोई भी टेक्निकल आप प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो वहाँ पे वो फेल होता है तो कहीं ना कहीं डायरेक्टली इफेक्ट कंपनियों के ऊपर पड़ता है और लोग उसे ख़रीदने से एक्सेप्ट नहीं करते। तो वही चीज़ हम बात करें, अभी जो Jio ने अपने तीन प्रोडक्ट अराउंड एक साल हो चुका है कह के कि हम लेके आने वाले हैं, लेकिन वो टाइम इस टाइम करेक्ट है क्योंकि जिस तरीके से इंडिया में Jio का ट्रू 5G नेटवर्क आपको सक्सेसफुली ज़्यादा का प्लेस पे देखने के लिए मिलता है। परसेंटेज थोड़ी सी कम है लेकिन शोर शराबा बहुत ज़्यादा है और ज़्यादातर सभी लोग इंडिया में आज की डेट में जानते हैं कि हाँ Jio का 5G नेटवर्क आने वाला है या कुछ टाइम में मेरे पास भी आ ही जाएगा। जैसे कि हम बात करें Jio के तीन प्रोडक्ट, सबसे पहला प्रोडक्ट Jio Air Fiber, जो कि बात की जाए तो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट प्रोडक्ट है। आप भी कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि आपकी रिक्वायरमेंट है और क्या आप एक्सपेक्टेड रख रहे हैं कि हाँ मुझे कब मिलना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो आज की डेट में हमारी वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल होती है कंपनियों के लिए, वो भी कहीं ना कहीं टेक रिव्यू ले लेती हैं कि हाँ कि यूट्यूबर अब बात कर रहे हैं, क्योंकि हमने सब जगह झाँका, कोई भी बात नहीं कर रहा है इन प्रोडक्ट की। और यही करेक्ट टाइम है जिस तरीके से Jio 5G या हम बात करें Jio Air Fiber की रिक्वायरमेंट बढ़ती चली जा रही है और जो नॉर्मली आपको Jio फाइबर देखने के लिए मिलता है एक लिमिटेड लोकेशन में, अब उसे मूव ऑन करने का टाइम आ चुका है बाय Jio Air Fiber के द्वारा। दूसरा प्रोडक्ट था Jio CLoud PC, डिवाइस भी कह सकते हैं और इसे सर्विस भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो दो चीज़ों पे सबसे ज़्यादा डिपेंडेंसी थी इसकी, हाई स्पीड इंटरनेट, वो आपको Jio Air Fiber के द्वारा मिले, मतलब वो एयरटेल एक्सस्ट्रीम भी हो सकता है। दूसरा ये हो गया आपका 5G कनेक्टिविटी, जिससे कि हाई स्पीड नेट होगा तभी आप इसे अच्छी तरीके से यूज़ कर पाएंगे, वो Jio True 5G ने कंप्लीट कर दिया मार्केट में आने के बाद। और तीसरा प्रोडक्ट जो कि कुछ दिन और लेट कर दिया तो शायद बिके भी ना Jio 5G Phone, जो कि रिक्वायरमेंट है मार्केट में चीपेस्ट प्राइस के अंदर, जो कि Jio ने वादा भी किया था, लेकिन उसका कुछ अता पता ही नहीं है मार्केट में। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। और सबसे पहले चलते हैं Jio Air Fiber पे, जहां पे कुछ प्रोडक्ट आपको इस तरीके का देखने के लिए मिलता है, कुछ अनबॉक्सिंग वीडियो भी आई, बताया भी डिटेल में, सब कुछ आता रहता है। लेकिन वही है कि कब ऑफिशियल लॉन्च होगा और जहां पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे कनेक्ट हो पाए और इन्जॉय कर कर पाएँ Jio True 5G network का, साथ में Jio वेलकम ऑफर के साथ, जहां पे आपको एटलीस्ट इतनी स्पीड और अनलिमिटेड डेटा यूज़ करने के लिए मिले, जहां पे लगे कि हाँ अब टाइम आ चुका है ब्रॉडबैंड की बंदिशों में ना बन के थोड़ा सा बाहर कहीं भी अपने, मतलब आप नियरेस्ट कहीं घूमने जा रहे हैं तो एटलीस्ट जहां पे 5G network आ रहे हैं वहां पे आप at least Jio true 5G network का विद Jio Air Fiber के साथ इंजॉयमेंट ले पाए, मल्टीपल डिवाइसों में एक साथ कनेक्ट करके। वो आप मोबाइल के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन Jio Air Fiber पार्टिकुलर एक अच्छी फ्रिक्वेंसी बैंड के साथ, क्योंकि उम्मीद तो यही है कि ये 26 गीगाहर्ट्ज़ के साथ और शायद आने वाले टाइम के साथ ये 6 गीगाहर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी के साथ, जो कि आने वाले टाइम में 6G टेक्नोलॉजी को भी सपोर्टेबल रहेगा, तो उसके लिए Jio Air Fiber की बात करें तो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल प्रोडक्ट होने वाला है। लेकिन ये कब मार्केट में आएगा, सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है लोगों की, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो अभी लॉन्च नहीं किया और कोई थर्ड पार्टी कंपनी इस टाइम अपने राउटर या कुछ भी लेके आती है तो रियली बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा। नहीं तो फिर हम आपके लिए कुछ अलग से चीज़ें बताने वाले हैं जो कि आने वाली वीडियो में आपको मिलने वाली है, जिसमें कि इसकी तो रिक्वायरमेंट रहेगी क्योंकि इससे बहुत सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ईजीएस्ट वे में हो जाएंगी, लेकिन हम जो आपको तरीका बताएंगे वो थोड़ा सा डिफरेंट बताएंगे। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो Jio CLoud PC, ये सर्विस और डिवाइस दोनों है, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन ये होता है, तब वीडियो लॉन्च की गई थी वहाँ पे डिवाइस में चलेगा तो डिवाइस भी अच्छी चीज़ है कि जहाँ पे आप Jio Air Fiber के द्वारा कनेक्टिविटी ले पाएँ या Jio Air Fiber के द्वारा कनेक्टिविटी ले पाएँ, क्योंकि दोनों ही कॉन्सेप्ट हाई स्पीड इंटरनेट पे है, वो आप Jio True 5G के द्वारा लें या आप Jio Air Fiber के द्वारा लें या Jio फाइबर के द्वारा लें। यहाँ पे तीनों टेक्नोलॉजी, क्योंकि Jio True 5G और Jio Air Fiber एक ही चीज़ है, लेकिन यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी ऑप्शन डिफरेंट देखने के लिए मिल जाते हैं। लेकिन Jio फाइबर जो है आपको high speed internet one G P S के लेकिन हाई कॉस्ट पे। लेकिन हम बात करें Jio True 5G अभी आपको अराउंड बात की जाए तो 24-25 तक फ्री मिलने वाला है प्रॉपर तरीके से। तो यहाँ पे बात करी जाए तो आप कम से कम थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा अनलिमिटेड डेटा का एंजॉयमेंट ले पाए लुक लाइक दिस डिवाइस से, तो वहाँ पे और ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस आपको देखने के लिए मिलेगा। लेकिन यही टाइम है क्योंकि अब इतनी अच्छी कनेक्टिविटी हो गई है, लोग हाई स्पीड इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट भी ऊपर से क्रिएटर्स की सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है कि मैं हाई एक्सपेंसिव पीसी नहीं खरीद सकता और जो मैं काम है वो ऐसे पीसी पे कर सकता हूँ जहाँ पे मैं मंथली हज़ार, दो हज़ार या डेढ़ हज़ार रुपये पे करके मुझे high gaming and high performance PC मिल जाता है वर्चुअली कनेक्टिविटी के लिए, जो कि सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ है। तो वो चीज़ Jio CLoud PC Provide करवाने वाला था, लेकिन उसका अता पता नहीं है और ना कोई अपडेट आ रही है कि कंपनी कम से कम कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट दे जहां पे पता चले कि हाँ ये चीज़ें कब तक आपको मार्केट में देखने के लिए मिलने वाली है। और तीसरी सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट Jio 5G Phone जो कि गूगल के साथ वर्क कर रहा है। इस बार मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, कुछ नई चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। लेकिन कुछ टाइम तक न्यूज़ आई, फिर वो न्यूज़ वाले भी थक गए कि क्या क्या नई नई चीज़ें लेके आए, फिर फाइनली चीज़ें ख़त्म हो गई और अब कोई नामो निशान नहीं है। लेकिन नियरेस्ट हम बात करें तो आपको टेन थाउजेंड के अंदर 5G mobile phone Lava, Samsung, कुछ चाइनीज़ ब्रांड भी लेके आ चुके हैं मार्केट में, जहां पे आपको high speed connectivity one G B P S तक की डाउनलोडिंग स्पीड, मैं ये नहीं कह रहा दस हज़ार लावा दस हज़ार के अराउंड ही लेके आया है बिल्कुल, लेकिन सैमसंग तेरह हज़ार, चाइनीज़ कंपनियां अराउंड तेरह हज़ार, बारह हज़ार, चौदह हज़ार के करीब के नियरेस्ट टेन थाउजेंड के पास अपने फाइव जी मोबाइल फ़ोन लेके आ चुकी हैं। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ ये है क्योंकि तब से ये ई एम आई ऑप्शन चालू हुआ है या पे लेटर ऑप्शन चालू हुआ है, वहाँ पर ये कॉस्ट दस हज़ार रुपये नहीं दिखती। लोग अब ये सोचते हैं कि हाँ मैं छः महीने में या तीन महीने में पैक कर दूँ और वो जो मुझे कॉस्ट है वो अराउंड दो हज़ार रुपये, ढाई हज़ार रुपये पर मंथ बन जाती है, तो वो कोई बड़ बिग अमाउंट भी नहीं होता। और दूसरी चीज़ सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि आप at least unlimited five G data four G recharge पे यूज़ भी कर पाते हैं। तो मतलब यह है कि हाई स्पीड इंटरनेट विथ एक लिमिटेड अमाउंट में। तो अब Jio 5G Phone को मार्केट में आ जाना चाहिए, यही टाइम है, ज़्यादा टाइम भी नहीं बचा है। मतलब आज से आप छः महीने या तीन महीने में डिले करते हैं तो फिर मार्केट पूरी तरीके से चेंज हो चुका होगा और जो मार्केट है 5G मोबाइल फ़ोन के लिए जो रिक्वायरमेंट कर रहा है वो सैमसंग हो गए या लावा मोबाइल फ़ोन हो गए या चाइनीज़ ब्रांड हो गए, वो फुलफिल कर चुकी होंगे, तो फिर वो रिक्वायरमेंट ही ख़त्म हो जाएगी। फिर वही हिसाब होगा जो आपके अभी रिसेंटली एक प्रोडक्ट का हुआ जो कि लैपटॉप था, तो वहाँ पे बात करी जाए तो बहुत अच्छे मोटिव से लॉन्च किया मार्केट में, लेकिन वो उस टाइम का लैपटॉप था जो कि उसकी जो मतलब रिक्वायरमेंट थी, आज की डेट में आप आई सेवन और ट्वेल्व जनरेशन के प्रोसेसर की बात कर रहे हैं, लेकिन आप लैपटॉप लेके आ रहे हैं बिल्कुल एक ऐसी टेक्नोलॉजी पे जो आज से अब पाँच या छः साल पीछे निकल चुकी है। तो उसके लिए आप तब प्रिपरेशन कर रहे हैं, तब आप अच्छी चीज़ें डेवलप कर रहे हैं, तो टाइम के साथ मूव करना पड़ेगा। तो आज का वीडियो का मोटिव यही था कि हम आपको बता सकें कि ये प्रोडक्ट हैं, लेकिन कब लेके आ रहा है Jio, वो सबसे ज़्यादा वेट चल रहा है और लोगों का ही वेट चल रहा है। मेरे पास रेगुलर कमेंट्स आती रहती हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज आते रहते हैं, सर कब लॉन्च कर रहा है, कब लॉन्च कर रहा है। तो फाइनली आज हमने वीडियो के जरिए ही पूछ लिया, फाइनली आप कब लॉन्च कर रहे हैं, लोग बहुत ज़्यादा डिमांड में। ये वीडियो आपको अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।